आज हम एक कहानी पढ़ने जा रही हैं और हमारी कहानी का नाम है तुमने मेरा अंडा तो नहीं देखा यह कहानी बाल गतिविधी कारेक्रम होशंगाबाद द्वारा रुपांतरित की गई है और इसकी चित्र कनक ने बनाए हैं और एक लव्वेने से पब्रिश किया है तो देखतें मुर्गी का अंडा कहां गया है एक दिन एक घर के उपर वाले कमरे में मुर्गी ने एक अंडा दिया अंडा सीडियों पर से लुड़क गया लुड़क मुड़क जाए अंडा लुड़क मुड़क जाए अंडा ओहो कहीं मेरा अंडा खो तो नहीं गया मुर्गी ने सूचा मुर्गी ने सीडियां उतरते हुए बक्कु बक्रे से पूछा तुमने मेरा अंडा तो नहीं देखा हाँ हाँ देखा है बक्कु ने कहा वह मेरी डबल रोटी पर गिरा था फिर मेज से लुड़क कर खिड़की से बाहर चला गया लुड़क मुड़क जाए अंडा लुड़क मुड़क जाए अंडा बक्कु बक्रे ने भी कह दिया ये खिड़की से बाहर चला गया तुमने मेरा अंडा तो नहीं देखा? मुर्गी ने छोटी चडिया से पूछा हाँ हाँ देखा है चडिया बोली वेह नाली में लुड़कता हुआ उस छेद में चला गया ओहो चडिया ने भी बोला अंडा तो छेद में चला गया मुर्गी धोड़कर बाहर आई उसने बढ़कु सुवर से पूछा तुमने मेरा अंडा तो नहीं देखा? तुम्हारा अंडा मेरे सिर पर टका था बढ़कु बोला फिर पीट से लुड़कर मेरी पूँच के चले में से बाहर निकल गया मुर्गी दोड़कर आंगन में आई तुम्हें मेरा अंडा तो नहीं देखा? उसने बटक से पूछा हाँ मैंने देखा है बटक बोली वै लुड़क कर बाड़े के पार निकल गया मुर्गी आगे गली वहाँ छुटकू खरगोश अंडों पर रंग कर रही थी तुमने मेरा अंडा तो नहीं देखा? उसने छुटकू से पूछा हाँ हाँ मैंने देखा है छुटकू बोली एक छोटा सा प्यारा सा अंडा लकडी के उस छेड में जा गुसा है मुर्गी लकडी के दूसरे सिरे पर पहुची ओ हो उसने जैसे ही अपने अंडे को देखा वे एक बिल में घुस गया हाई मेरा अंडा मुर्गी रोने लगी मेरा अंडा खो गया को गया को गया को गया मेरा अंडा लेकिन तभी एक चूही उस बिल में से बाहर निकली रह बोली मुर्गी मुझे तुम्हारा अंडा में गया पर उसे कुछ हो गया है उसके टुकड़े हो गये हैं लेकिन उसे ध्यान से देखो तो तुम्हें पता चलेगा की अब तुम्हारे पास एक प्यारा सा चूजा है मुर्गी बहुत खुश हुई उसका अंडा तो नहीं रहा लेकिन उसके पास अब छोटू चूजा है राम राम अम्मा राम राम अम्मा छोटू चूजा बोला मुर्गी और खुश हो गयी क्या तुम भी खुश हो लुडग मुडग जाए अंडा अंडे में से निकला है मुर्गी का चूजा मुर्गी का चूजा अब हम इस कहानी पर कुछ नई चीज बनाते हैं New professor So, for our activity we need sheet if you do not have colour sheet its fine I am using different colour sheets and scissors erazer, pencil, sharpener Fevicol and Crayon colour so we are going to make heurn grain झाल दान देखम झाल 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 झाल